हेलो नमस्कार, गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। कैसे भाई? बढ़िया हो? कैसे चली आपकी तैयारी? बिल्कुल अच्छी चल रही है और चलनी भी चाहिए और जबरदस्त चलनी चाहिए, क्योंकि supervisor की भर्ती अब जल्द ही घोषित होने वाली है और JET की तो हर साल ही आ रही है। और जो भी आपके पशुपालन की या agriculture की भर्ती आएगी उन सब में आपके Animal Husbandry का बड़ा अहम रोल रहता है और थोड़ा नया सब्जेक्ट है, अलग सब्जेक्ट है, तो उसकी मैंने सोचा क्यों नहीं एक ऐसा वीडियो बनाया जाए जिसमें सौ ट्रिक्स हो कुछ, ठीक है। तो इसमें अपन खास कर ले है ना agriculture supervisor और JET के हिसाब से कराएंगे ना, क्योंकि इसमें जो आपके आ, मैं लाने वाला हूँ वो एजी सुपर agriculture जो है supervisor को ध्यान में रखते हुए उनमें काम आएगी। तो ये जो वीडियो है ज़्यादा तो काम आएगा agriculture supervisor में, हालांकि JET में भी काम आएगा। तो मैं बता देता हूँ, ये agriculture supervisor भर्ती, JET की भर्ती, BHU की भर्ती, ठीक है, और एओ डबल एओ तक भी इसका आता है, है ना, एओ है, डबल एओ है, ठीक है। मतलब agriculture एग्जाम में इसका ज्यादा रोल है, पशुपालन में थोड़ा चेंजेस है। क्यों? क्योंकि मैं आपको इजी बुक से पढ़ा, agriculture supervisor मेन काम आएगा, इसमें आपको सारी ट्रिक्स जो है Animal Husbandry की मैं देने वाला हूँ। सारी तो नहीं दे पाएंगे, लेकिन ऐसे tricks part one, part two, part three ऐसे बनाते रहेंगे। ये पार्ट वन बना सकते हैं ना, tricks part one, part two ऐसे करके ट्रिक्स का। अब इसमें है सबसे पहला जो अहम है, आपको ये कैसे पता चलेगा कि ये जो है अपने वो है ना दुधारू है, भारवाहक है। सबसे पहले यही गाड़ी अटकती है। सबसे पहला ही क्वेश्चन आता है कि कौन सी दुधारू नस्ल है, कौन सी भारवाहक है, कौन सी यहाँ द्विकाजी है, उसको कैसे करेंगे। बिल्कुल उस पर काम करने वाले हैं, उस पर आपको बनाने वाला हूँ। तो देखो एक्चुअली क्या होता है इसमें है ना, जो कैटल ब्रीड है, सबसे पहले अपन लाए कैटल ब्रीड को। कैटल क्या होता है? कैटल क्या होता है? कैटल गाय का एक परिवार है जिसके अंदर आपके गाय, बैल, हीफर, काफ ये सब आते हैं, है ना। हाँ, तो यहां पर ये है, इसके अंदर तीन टाइप से आपकी नस्लें आती हैं, तीन नस्ल आती है। एक तो आती सबसे पहले दुधारू टाइप की। कौन सी आती है? दुधारू, जिनका दूध अच्छा होता है, दुधारू टाइप की, दुधारू प्रकार। ये दुधारू है, इसको बोल सकते हैं मिल्च ब्रीड। मिल्क नहीं बोलते हैं, मिल्च ब्रीड। क्या बोलते हैं? मिल्च ब्रीड बोलते हैं, ठीक है, दुधारू। दूसरा जो होता है दुधारू के बाद में दूसरा होता है वो होता है द्विकाजी, ड्यूल पर्पज, द्विकाजी ड्यूल पर्पज, ठीक है। पहला आपके है दुधारू मिल्च ब्रीड है, द्विकाजी है, और तीसरी श्रेणी जो है वो है भार उठाने वाली बैल प्रकार की भारवाहक, है ना, या इसको भारवाहक श्रेणी बोलते हैं, भारवाहक श्रेणी, या इसका इंग्लिश ध्यान रखना, इसको बोलते हैं ड्राफ्ट पर्पस। क्या बोलते हैं? ड्राफ्ट पर्पज जो है वो ज्यादा चलता है, ठीक है। ये इसका मेन। सर इनका कोई क्राइटेरिया है क्या, मतलब किस बेस पे? हाँ बिल्कुल, वीसीए ने इनको दूध के आधार पर बांटा है। दूध जो है इसका, इसका दूध जो है, इसका दूध होता है यहाँ पे 1500 से लेकर है ना ढाई हजार लीटर है ना प्रति ब्यांत। एक ब्यांत कितनी होती है? 10 महीने की होती है। एक ब्यांत होती है 10 मंथ, यानी 300 दिन के अंदर इतना दूध देती है ये, ठीक है। इसका जो है, इसका रेंज होता है 1000 से 1500, 1000 से 1500, हाँ वही सेम लीटर प्रति ब्यांत। दूध एक दिन का, दो दिन का ऑथेंटिक नहीं होता, एक 10 महीने की रेंज होती है कि 10 महीने में कितना दिया है। वैसे इसका होता है बहुत कम, इसका होता है 500 से 1000, ठीक है, ये होता है लीटर प्रति ब्यांत, ठीक है। तो ये आपके यहाँ पर दुधारू द्विकाजी भारवाहक श्रेणी की जो है कैटल ब्रीड से, इसका यहाँ पर आज अपन पूरा पोस्टमार्टम करने वाले हैं। इस वीडियो को जिसने अंत तक पूरा देखा है और 2-3 बार 4 बार इस वीडियो को देख के इसके नोट्स बना लिए हैं, उसको इसमें कभी दिक्कत नहीं है दुधारू कौन सी, भारवाहक कौन सी, द्विकाजी कौन सी, ठीक है। सर ये डेटा किसके अकॉर्डिंग है, मतलब ये जो आप लिखा रहे हो ये कहाँ से डेटा लाए हो? बिल्कुल ये बेटा आपके जो डेटा आया है वो है राजस्थान बोर्ड की बुक है। ये आपके डेटा में दिखा रहा हूँ, राजस्थान बोर्ड की बुक्स के अकॉर्डिंग चलेगा टोटल, क्योंकि एक्चुअली एनसीईआरटी में है नहीं, और कल को यदि रिट आपत्ति लगानी है तो कोई सरकारी किताब का डेटा आपको मिलना चाहिए, तो मैंने यहाँ पर उसी का डेटा लिया है। दुधारू है, भारवाहक है, द्विकाजी है, इसको दुधारू है, मिल्च ब्रीड है, द्विकाजी है, ड्यूल पर्पज है, और भारवाहक श्रेणी है, बैल टाइप की है, ड्राफ्ट पर्पज की है, ठीक है। इसको अपन कैसे करेंगे? अब सबसे पहले दुधारू की बात करेंगे, दुधारू कौन कौन सी है, फिर अपन यहाँ पे द्विकाजी की बात करेंगे, फिर यहाँ पे भारवाहक की बात करेंगे। इसको अपने को पूरा इस वीडियो में कंप्लीट करना है, ठीक है। तो देखते हैं दुधारू नस्ल है कौन कौन सी है, इसका क्या सीन रहता है, कैसे याद करते हैं। ये हिंदी में इसको कर सकते हैं गोवंश की नस्लें, गोवंश की नस्लें, ठीक है। तो पहले मैं दुधारू का पूरा बताऊंगा, द्विकाजी, भारवाहक, विदेशी, ऐसे करते करते अपने ये पूरा बनेगा। तो आइए देखते हैं अपन नेक्स्ट पे। हम्म, दुधारू जो है वो कौन कौन सी है? दुधारू या मिल्च ब्रीड है वो कौन कौन सी है और उनका क्या क्राइटेरिया है, है ना। मिल्च ब्रीड है, इसमें आपके जो है वो दी हुई है साहीवाल। कौन सी दी हुई है? साहीवाल।
ठीक है, तो इसके अंदर आपकी दी है नंबर वन साहीवाल। साहीवाल अच्छा दूध होता है, इकतीस सौ तक मैक्सिमम है, इक्कीस सौ औसत है। फिर साहीवाल का बाद है आपके राठी, ठीक है, फिर यहाँ पे है सिंधी, फिर यहाँ पे है सरस गिर, और फिर है देवनी, ठीक है ना। ये है। यदि इनकी इंग्लिश रख के इसके अक्षर देखें तो अपन इसका बनेगा ऐसे साहीवाल इंग्लिश में, ठीक है, इसका बनेगा राठी, इसका बनेगा सिंधी, इसका बनेगा गिर, इसका बनेगा देवनी। क्या बनेगा? देवनी, ठीक है, साहीवाल इसका। आगे वाले अक्षर को यदि अपन लें तो S R S G D ये बनेगा, तो इसका बनेगा आगे वाला अक्षर S R S G D. यदि अपन इसको ट्रिक में बांधना चाहे तो कैसे बांधना, तो इसका तीनों का मिला के हो जाएगा सरस। सरस डेयरी होती है ना, हाँ, इसका हो जाएगा गाय, और इसका हो जाएगा दूध देवनी। दूध देवनी, सरस गाय की दूध देवनी वाली है, दूध देने वाली है। सरस गाय दूध वाली या दूध देवनी है, दूध देवनी बोलेंगे तो अपना देवनी क्या ठीक रहेगा, ठीक है, हाँ ये पूरा बनेगा। तो इसकी ट्रिक्स क्या बनेगी बता देता है। तो इसकी ट्रिक्स जो है वो बनेगी S R S G D, है ना, सरस गाय, सरस गाय दूध देवनी, ये इसकी ट्रिक बनेगी और ये इसका तरीका बनेगा, ठीक है। इसका दूध का रेंज होगा कम से कम पंद्रह सौ, हालाँकि राठी में थोड़ा संयस है, और ढाई हजार से लेकर तीन हजार तक लीटर में दूध होता है। और ये प्रति ब्यात होता है, एक ब्यात दस महीने की होती है और दस महीने मतलब तीन सौ दिन में ये इतना दूध देता है। एक महीना तीस दिन का है ना, तो तीन सौ महीने में इसका दूध होता है इतना इतना। तो इससे एक रेंज मिल जाती है। एक साहीवाल है वो ढाई हजार से तीन हजार भी जाती है, लेकिन औसत इक्कीस सौ आता है। राठी है, राठी में देखो ऐसा है, राठी को आपकी किताब ने, राजस्थान बोर्ड की किताब ने दोनों जगह बताया है। पशुपालन इसको केवल और केवल कहां बताता है, द्विकाजी बताता है, लेकिन अकॉर्डिंग टू आपकी बुक, आपके agriculture की बोर्ड में पार्ट नंबर तेरह के अंदर इसको दिया हुआ है, राठी को यहां बताया गया है, ठीक है। दूध के हिसाब से तो इसमें प्रॉब्लम है, लेकिन इस राठी की पहले एक राठ प्रजाति हुआ करती थी।
बीकानेर में राठ क्षेत्र है, वहाँ एक रथ प्रजाति होती थी, उसका दूध अच्छा होता था। तो रथ से मिलती जुलती इससे इसको दूध और बताया गया। बाकी हकीकत में वास्तव में राठी का दूध के हिसाब से इसे द्विकाजी में शामिल करना चाहिए, कुछ लोग करते भी है, लेकिन अपन बुक के हिसाब से लेंगे क्योंकि अपने जो एग्जाम है वो बुक की मानेगी, अपने नहीं मानेगी, ठीक है ना। तो आपको अकॉर्डिंग टू बुक लेना है, बुक में ही होगा, ठीक है। तो सरस गाय दूध देवणी इसमें रहेगा, सरस गाय दूध देवणी, सरस गाय दूध देवणी, सरस गाय दूध देवणी, ऐसे तीन चार बार बोले याद हो जाएगा। साहिवाल राठी, फिर भी याद नहीं हो, चलो याद नहीं होता तो इसकी अब देखो ट्रिक्स के साथ स्टोरी भी सुनो। तो अपन ने बोला साई रथ है सिंधियों का, साई रथ किसका है? सिंधियों का है, साई रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। शाही रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। ये देखो शाही रथ है किसका? सिंधियों का। सिंधियों के होते हैं ना झूलेलाल और बड़ी बड़ी झांकियां चलती है, शाही झांकियां चलती है, मैंने देखी कई बार। तो शाही रथ है सिंधियों का, शाही रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। शाही रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। अब बताओ क्या आपको ट्रिक्स और स्टोरी से दूधारू गाय याद हुई भैया? हाँ, इनका दूध का रेंज क्या होगा? 1500 से 2500 होगा, किसी किसी में 1500 1800, जैसे गिर में 1500 से 1800 ही है, ठीक है। आ, अपने साहिवाल का 2100 तक पहुंचता है, ठीक है, किसी किसी में 2000 तक है, ठीक है। तो ये है सर, थार पारकर को यहाँ नहीं रखेंगे? नहीं बेटा, वो मैंने कहा ना पशुपालन का एग्जाम होता है एलएसए या वीओ, तो थार पारकर होती है। ये प्योर agriculture एग्जाम के हिसाब से है। ये थोड़ा सा इसमें प्रॉब्लम है, मैं बार बार कह रहा हूं, यदि यहाँ पशुपालन होता तो राठी को उधर रखते, थार पारकर इधर रखते, ये है। तो पशुपालन के लिए एलएसए एग्जाम या वीओ एग्जाम के अलग ट्रिके हैं, आपके agriculture के अलग बनेगी, ये agriculture एग्जाम्स के लिए। कोई दिक्कत? ओके, बोल दे एक बार, क्या ट्रिक है बोलो। पीछे देखो, सरस गाय है दूध देने वाली, सरस गाय है दूध देवनी। फिर इसने इसकी क्या बनेगी? साई रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। साई रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। ये दूधारू गाय है सर, पांच, ये तो याद होगी, पक्का याद हो गई। चलो फीडबैक लूंगा भाई, देखो लाइव क्लास नहीं है ये, पहले एक रिकॉर्डेड है, लेकिन ये है कि आपसे मैं इसका फीडबैक लूंगा, आप क्या बताते हो, ठीक है। चलो आओ इधर, फिर आपके आते हैं किसमें, हाँ दूधारू में, द्विकाजी में। सुनो, द्विकाजी में थोड़ी ज्यादा है तो द्विकाजी में यहां पर अलग से लिखेंगे, द्विकाजी नस्ल है। इसमें द्विकाजी का क्या रेंज है भाई? द्विकाजी इंग्लिश क्या बोलते हैं? ड्यूअल पर्पज। इंग्लिश सीखो क्योंकि आजकल इंग्लिश आती है, ड्यूअल पर्पज है, ठीक है। ड्यूअल पर्पज का कितना दूध होता है? हजार से पंद्रह सौ। किसमें होता है? लीटर में। रोज होता है, प्रति ब्यात होता है, प्रति ब्यात। एक ब्यात कितने की? दस महीने की। दस महीने की ब्यात है, दस महीने की ब्यात है।
ठीक, इसमें बारह नस्लें दी हुई है। कितनी दी हुई है भैया? बारह। अरे कितनी दी हुई है? बारह नस्लें इसमें दी हुई है। तो बारह में काम कर, छह इधर छह इधर कर दे, हाँ छह इधर छह इधर कर देते हैं और फिर इसकी ट्रिक लिख लेंगे। तो ये यहाँ पर छह इधर कर देते, एक दो तीन चार पांच और छह, ठीक है। हाँ, इसमें बनेगी मेवाती, मेवाती, निमारी, ठीक है, मेवाती निमारी, कंकरेज, मेवाती निमारी कांकरेज, हरियाणा, थार पारकर, देवली, ठीक है। सर वो देव नहीं था, ये देवली। हाँ, यदि आप इनकी प्रॉपर इंग्लिश लिखो तो आपको इसके वर्ड मिल जाएंगे। जैसे इसका मिलेगा मेवाती, क्या मिलेगा? मेवाती। तो इसका एम मिलेगा आपको, ठीक है। इसका नीमारी, एक्चुअली इसको नीमाड़ी भी बोलते हैं, बाकी नीमारी। इसका है कॉन्क्रेज, कॉन्क्रेज, ठीक है। इसका है हरियाणा, हरियाणा। इसका है थार पारकर, थार पारकर। इसका है देवली, देवली, ठीक है। हाँ ये है। चलो आगे चलें, चलो नेक्स्ट में आते हैं। इधर ट्रिक लिख देंगे। नंबर छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ठीक है। हाँ, मेवाती नहीं मारे कांग्रेस हरियाणा में थे देवला, ओनली कृष्णा घाटी में। हाँ ओनली ओंगल, इंग्लिश लिख दो क्या? ओंगल, ओंगल है ये, ओनली कृष्णा घाटी में। या हिंदी, चलो हिंदी लिख देता हूं, आपको हिंदी समझ आएगी। ओंगल ओनली कृष्णा घाटी, कौन सी घाटी भैया? कृष्णा घाटी, ओनली कृष्णा घाटी। हाँ मैं दो किशन जी गांव लाव, गाबला बोलते हैं इसको, लेकिन मैं गांव लाव बोलता हूँ, ठीक है। हाँ दो किशन जी पीवे दूसरा पवार, आ, नहीं पवार नहीं, पंगानूर। ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले पंगे करेंगे। देखो मेरे को भी याद करना पड़ता है, है ना। ओनली कृष्णा घाटी में पंगा लेके मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा, तो इसमें एक आध ऊपर नीचे हो गया कोई इनको देखते हैं। तो इसकी ट्रिक बनेगी एम एन के एच टी, मन कहता डी ओ दो किशन जी पीवे दूध सारा। ओके ओके, छह सात दो बार आगे, तभी मैं बोलूं एक गड़बड़ है इसमें, इसकी गणित जो है उसको थोड़ा सेट करना पड़ेगा ये, ठीक है। हाँ तो इसको वापस सेट कर लेते हैं, ये लो, ये आ जाएगा छह आगे ना, तो ये सात नंबर है, ये आठ नंबर है, ये नौ है, ये दस है, अब ओके है, ये ग्यारह, ये बारह, ठीक है। ये आ जाएगा आपके डांगी, ये आ जाएगा डांगी और ये आ जाएगा सिरी, ठीक है ना। हाँ तो ये यहाँ पर बन जाएंगे। अब इसके वर्ड बनाने हैं तो इसके वर्ड बनेंगे, इन दोनों को बना लो मन, ये बनेगा मन, मेरा मन कहता है, मन कहता, इसको बनाओ डी ओ को दो, आ, दो बना दो इसको, डी ओ, डी ओ है ना, तो दो, डी ओ, किशन जी, किशन जी पीवे दूध सारा, ठीक है। मन कहता है, मन कहता है, डी ओ मिला के दो है, दो किशन जी पीवे दो सारा, ये ऐसे ट्रिक बनती है। अब इस ट्रिक को एक साथ लिखने से मजा आएगा, है ना, तो मैं इसको एक काम करता हूँ, एक साथ नीचे देता हूँ, इसकी ट्रिक है ना, आपको यहाँ देता हूँ, अब दिख तो रहा है ना, हाँ। तो इस पूरे को एक साथ लिखते हैं यहाँ से, तो ये बनेगा एम एन, ठीक है, के एच टी, हाँ ठीक है, डी ओ, मन कहता है दो, किशन जी, ठीक है, पीवे दूध सारा। अब इस ट्रिक को यहाँ पे लिखेंगे तब आपको पता चलेगा कैसे कैसे याद करना। तो इन दोनों का बनेगा मन, इसका बनेगा के एच टी कहता, मन कहता, इसका बनेगा दो, इसका बनेगा किशन जी, दो किशन जी, इसका बनेगा पीवे दूध सारा, ठीक है। ये आपकी ट्रिक एकदम जबरदस्त वाली तैयार हो चुकी है। यदि आप चाहो तो ऐसे बॉक्स बना सकते हो। ये मन हो गया, ये कहता हो गया, ये दो हो गया, ये किशन जी हो गया, ये पीवे दो सारा हो गया। ये इसकी जबरदस्त वाली ट्रिक्स है, टेक्निक है, ठीक है। हाँ अच्छे से देख लो। ये द्विका जी ड्यूल पर्पज है, हजार से पंद्रह सौ इसकी रेंज आती है। और ये लो एकदम बीच में रख देते इसको। ये द्विका जी है, मेवाती नहीं मारे, है ना।
अब ये प्योर एजी बुक्स है, टोटल एजी बुक्स का डेटा है, एजी बुक्स के अकॉर्डिंग है। मैं कह रहा हूं ना, मैं आपको कोई भी मेरी बुक के अकॉर्डिंग या मेरा डेटा नहीं बताऊंगा, मैं प्योर agriculture बुक का बताऊंगा कि आपको कैसे करना है। तो दो तीन बार बोलोगे, किसी ने कहा यार इतना सारा दूध है, अकेला एक जना तो नहीं पिए, दो किशन जी होंगे, दो जने। जैसे किशन जी माखन खाते हैं, जो किशन जी दूध पी गए, तो किशन कहा यार ये अकेला किशन जी तो काम नहीं कर सकते। इसने कहा मेरा मन कहता है इतना दूध पीने के लिए, मेरा मन कहता है, कोई गोपी है, कोई ग्वाला है, कोई कहता है मेरा मन कहता है, मेरा मन कहता है दो किशन जी ने इतना दूध पिया होगा, अकेला तो इतना दूध पी नहीं सकता। तो ठीक बनेगी मन कहता, मन कहता दो किशन जी पीवे दूध सारा। दो तीन बार बोलो, देखो कोई भी ट्रिक्स होती है ना, पहले नहीं लगेगी, पहले कोई भी चीज नहीं होती, एबीसीडी भी नहीं लगी थी, पहाड़े भी नहीं लगे थे, गिनती भी नहीं लगी थी, हर चीज लगती है, हर चीज पहले नहीं लगेगी। फिर वो जब अपन एक दो बार बोलेंगे चिर परिचित होगी, तीन चार बोलेंगे और ज्यादा परिचित होगी, सात आठ बार में याद हो जाती है। और ट्रिक इसीलिए बन सकती है, इसलिए बनती है कि आप दस बार बोले, आपको जब तक याद नहीं है बेटा बोलना ही बोलना है, क्योंकि जब तक तोड़ेंगे नहीं तब तक छोड़ेंगे नहीं, हर चीज याद करनी है। तो आप ऐसे बारह को याद करेंगे, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा। अब सुनो इसकी बढ़िया स्टोरी सुनाता हूं कि साहब मेवाती है, कोई मेवाती है ना, मेवात जिला अलवर भरतपुर उधर है, तो मेवाती जो है वो क्या करते हैं कि लोगों को मारते बहुत है। तो किसी ने उनको सुझाया कि मेवाती आपको नहीं मारेंगे, मेवाती आपको नहीं मारेंगे, मेवाती आपको नहीं मारेंगे। तो क्यों नहीं मारेंगे, क्या करें, कांग्रेस, कांग्रेस को, कांग्रेस को हरियाणा में थे वोट देवला, मेवाती नहीं मारेंगे, मेवाती नहीं मारेंगे, लेकिन कांग्रेस को हरियाणा में थे वोट देवला। हाँ, एक जगह है कृष्णा घाटी, ओनली कृष्णा घाटी में, ओंगल को ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे पंगे करने और डांग लेके सारे जाएंगे। तो यदि आप पूरे ट्रिक्स को ढंग से देखें तो मन कहता दो किशन जी पीवे दो सारा हिस्से था आपका आगे वाला अक्षर आ गया, पीछे वाले में ऐसा है मेवाती नहीं मारेंगे, मेवाती नहीं मारेंगे, कांग्रेस हरियाणा में थे देवला, थे कांग्रेस हरियाणा में थे देवला, ओनली कृष्णा घाटी में, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले क्या करेंगे, पंगे करेंगे। ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले पंगे करेंगे, डांग लेके सारे सारे डांग लेके जाएंगे। तो दो तीन बार बोलो मेरे साथ, अभी बोलना ना यार, वीडियो देखते देखते पढ़ी तो रहे हैं, काई की शंका काई का समाधान, बोलो फटाफट। क्या ट्रिक है, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा है, मेवाती नहीं मारेंगे, मेवाती नहीं मारेंगे, कांग्रेस हरियाणा में थे देवला, ओनली कृष्णा घाटी में, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे, वहां पंगे करेंगे डांग लेके सारे।
<laughs> इतना इजी? हाँ सर ये तो इजी है। वापस बोलो, स्टोरी क्या है? मेवाती नहीं मारेंगे। कब नहीं मारेंगे? कांग्रेस हरियाणा में थे देवोलाख, हाँ। ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे, वहां पंगे करेंगे। कैसे करेंगे? डांग लेके सारे। सिरी किसकी नस्ल है? गाय की। सिरी कैसी नस्ल है? द्विकाजी, है ना। भारवा कौन सी नस्ल है? दूधारू का। ऐसे क्वेश्चन हर बार, कई बार, चाहे JET हो, चाहे कृषि पर्यवेक्षक हो, चाहे ए हो, चाहे डबल ए हो, हर परीक्षा में आता है। और सबसे मजे की मुख्य बात यह है बेटा जी, ये agriculture बुक के अकॉर्डिंग है, इसमें किसी भी प्रकार का कोई भी अन्य बुक का समावेश ना तो मैंने किया है ना मुझे विश्वास है, लेकिन इस बुक में क्यों है, इस पे आपका रेट लग सकता है। तो एक बार अच्छे से देख ले, जो ट्रिक्स बताई उसको करीबी लाए। टोटल अड़तीस नस्लें मुझे आपको याद करानी इस वीडियो के अंदर ही हो जाएगी। तो मेवाती नहीं मारेंगे, कांकरेज हरियाणा में थे देवला, वहां देवनी था, यहां देवली है। वहां पे क्या था? देवली था ना, हाँ ये कांकरेज है, कांकरेज हरियाणा में थे देवला। ओनली ओंगल है ये, ओनली कृष्णा घाटी में गांव लाभ, कई बार इसमें गाब लाभ भी होता है, ऐसे ब कर देते हैं ना, हाँ। पंगे लेके डांग लेके सिरी, ठीक है। तो कुछ ट्रिक समझ आई भाई? मुझे इसके कमेंट्स पोस्ट वीडियो बताना, क्योंकि लाइव में तो मैं देख नहीं पा रहा हूं अभी। पोस्ट वीडियो कमेंट्स बताना कैसा आता है, ठीक है। चलो अब द्विकाजी के बाद ये कितनी है? बारह है टोटल, छह छह बारह हो गए ना, हाँ तो बारह ये नस्ल है। नेक्स्ट आपके देखते हैं भारवाहक नस्ल हैं, ठीक है। सेम वो का वो चलते हैं, भारवाहक नस्लें, भारवाहक नस्लें, इसको क्या बोलते हैं? इसको बोलते हैं draft purpose, draft purpose. Draft होता है बैल उठाने के लिए। इसका दूध कितना होता है? इसका दूध होता है पांच सौ से हजार लीटर प्रति ब्यांत, बस इतना से और क्या था। बैल है ये, बैलों का दूध होता है। तो सर इनकी गाय होती क्या? और क्या गाय तो होगी ना यार, खाली बैल कैसे होंगे? इनकी नागोरी है, इनकी गाय नहीं होती क्या? गाय होती है, लेकिन ये कह सकते हैं गाय अच्छी नहीं होती है, बैल अच्छे होते हैं। नागोरी, मालवी, कांकरे, नहीं सॉरी बहुत से हैं, अभी बताएंगे। अभी बारह नस्ल इसमें भी है, एजी बुक के अनुसार बारह नस्ल हैं। वही सेम सीजन, ग्यारह इधर ग्यारह इधर, ठीक है। तो एक नंबर, दो नंबर, छह इधर कर लेते हैं और छह उधर कर लेंगे ना, हाँ।
हाँ अब पी के अमृत महल सबसे पहले आती है। अमृत महल बहुत फेमस है, उधर की साउथ की है अमृत महल, ठीक है। हाँ अमृत महल, बरचुर और बरगुर, बरचुर और बरगुर, बरचुर बरगुर, ठीक है। अमृत महल बेचारा बर्गर खा रहा है, पवार, पवार, ठीक है। अमृत महल बेचारा बर्गर खा रहा पवार, हाँ। और वहीं पे खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, खेड़ीगढ़ गाय की नस्ल है, खिलाड़ी तो फेमस है, खिलाड़ी तो फेमस है, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है। यहाँ कर देते हैं सात आठ नौ दस ग्यारह। और खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है कंगे से कंग्याम, कंग्याम कनकता, कनकता है ना। हाँ कंगे से कनकता डांस करता है। नागोरी माल खाएगा, नागोरी माल खाएगा और गंगा तीर पे हल चलाएगा, गंगा तीर पे नागोरी मस्त है जी, ऐसे ट्रिक है। हलीकर, हली कर, हलीकर और गंगा तीरी, गंगा तीरी, ठीक है। ये यहाँ पर आपके मैंने लिखी है। सर आपने कैसे याद करी? ट्रिक से बेटा, ट्रिक से। ट्रिक इसका मेरे पास टाइम नहीं है तो मैं इसका ए लिख देता हूँ, है ना। ए अमृत महल पूरा लिखूंगा, समय लगेगा। इसका ए है, है ना, इसका बी है, इसका बी है। अब इसका पी आएगा, इसमें दो के है, के के के, तो चार के को अपन एक साथ लिख सकते हैं, के चार के है, P K N M H G, ठीक है। तो इनको एक साथ लिखेंगे क्योंकि ऐसे फिर क्या कचरा हो जाता है जरा, नोट्स अच्छे नहीं बनते हैं ना, इसलिए एक साथ लिख लेंगे ना। हाँ अब ये लो, ये है इसका, तो ये आपके हाँ ए बी स्क्वायर है ना, P K four N M H G है ना। पूरी टिक क्या बनेगी, इसका बनेगा अब पी के, अब इसका बनेगा अब, इसका बनेगा पी के, इसका बनेगा नागोरी, इसका बनेगा मस्त, इसका बने है जी। नागोरी ने दो पैक लगा दिए, अब नागोरी मस्त है जी। नागोरी क्या है जी? मस्त है जी। अब पी के नागोरी मस्त है जी।
अब पी के नागौरी मस्त है जी, ये बना इसका। आप चाहो तो इनके नाम इंग्लिश में चाहो तो इधर लिख सकते हो, जगह है अपने पास, लिख देंगे, है ना। हम्म, इसके नाम इंग्लिश चाहो तो इसका अमृत महल हो जाएगा, है ना। आ, ठीक है, इसका जैसे अमृत महल हो जाएगा, अमृत महल। इसका हो जाएगा बरचुर, इसका हो जाएगा बरगुर, वेचुर भी बोलते हैं कुछ लोग इसको, वेचुर बोलते हैं, बरचुर सही नाम है, है ना। अब ये नाम तो अलग अलग शहर है, अलग अलग जगह। इसका बोलेगा खेड़ीगढ़, खेड़ीगढ़, और इसका हो जाएगा खिलारी, ठीक है, ये इनके नाम हो गए। इसका हो जाएगा, इधर लिख देते हैं कंग्याम, कंग्याम। इसका हो जाएगा कनकता, ठीक है ना। इसका हो जाएगा नागौरी, इसका हो जाएगा मालवी, हलीकर, और छोरा गंगा किनारे वाला, गंगा तेरी आपके दे रखा है। ये इसकी टोटल ट्रिक्स है, ये इसकी ट्रिक्स है, ठीक है। देखो अब आपको अच्छे से रेड पेन से एकदम अच्छे से मैंने हर चीज को प्रॉपर बताया है, है ना। आपको यहाँ पर ए से ये मिल जाएगा, ये है नेम इसके, ये है इसके एब्रीवेशन, और ये इसकी ट्रिक्स है आपके सामने, ठीक है ना। कोशिश तो कर रहे हैं हर एक की ट्रिक्स देने का। ये इसकी ट्रिक्स है और ये इसके नेम है। तो कौन कौन सा देखो, ए से ए मिल जाएगा, ये ए से वो ए मिला, बी से बी मिला, बी पी के के, दो के ये रहे, दो के इधर रहे, है ना, के के, इसका वो रहा के के एन एम एच जी, और ये यहाँ पर अक्सर मैंने सेट किए, ऐसे बनती है ट्रिक। अब ये ट्रिक बनाना आसान है, लेकिन ट्रिक को याद करने के लिए थोड़ी मेहनत करनी पड़ेगी, आपको लगना पड़ेगा, हम्म, आपको इसको दो बार, तीन बार, चार बार, पांच बार बोलना पड़ेगा, तब जाके आएगी। मैं इसके क्वेश्चंस भी कराऊंगा कैसे होता है, लेकिन आपको प्रॉपर तरीके से इसको दो तीन बार बोलना पड़ेगा। जैसे इसको आपने बना दिया तो इसके आप चार सेगमेंट कर लो या तीन कर लो, है ना। तो पहला बना लो ए बी स्क्वायर, देखो मैंने बनाया ना, है ना, ए बी स्क्वायर, दूसरा पी के और नागौरी मस्त है जी, ऐसे एक ए बी स्क्वायर वाला, एक पी के वाला। तो अब पी के नागौरी मस्त है जी, अब पी के नागौरी मस्त है जी, ऐसा आप सेगमेंट बना लो, अब अलग बना लो, अब पी के नागौरी मस्त है जी। तो दो तीन बार बोलोगे तो बोला अब, अब पैग पिया नागौरी ने दो पैग पिए और नागौरी मस्त हो गया, एकदम नाचने लगा, तो ये बनेगा अब पी के नागौरी मस्त है जी, अब पी के नागौरी मस्त है जी, ठीक है।
अब ये तो आपने सर ट्रिक्स कर ली, लेकिन वही स्टोरी कुछ हो जाए तो मजा आ जाएगा। बना ले स्टोरी। हाँ तो इसकी स्टोरी बनाते आओ इधर, तो इसमें बनेगा आ, एक सीन बनाते, सुनो, जैसे आपको पीछे दिखते रहो, नाम देखते रहो, मैं इधर से इसका सीन बनाता हूँ। देखो नाम और दोनों साथ कैसे लेके चले, तो मैं यहाँ से कोशिश करता हूँ। <clears throat> आपको नाम दिख रहे हैं भाई अच्छे से? अरे बोलो। हाँ हिंदी वाले दिख रहे हैं सर, इंग्लिश इंग्लिश छोड़ो, हिंदी वाले दिख रहे हैं ना। हाँ तो आप एक सीन बनाओ। <clears throat> एक होटल है कोई, एक शानदार होटल है, ठीक है, होटल है फाइव स्टार, नाम है अमृत महल, ठीक है। हाँ होटल है फाइव स्टार अमृत महल। तो अमृत महल होटल में क्या है, तो पवार कोई था, पवार रुक गया वहां खाना खाने, लेकिन उस होटल में खाली बर्गर मिलता है। <laughs> उस होटल में रोटी नहीं मिलती, बर्गर। अब पवार खाली बर्गर खा रहा, टाइम पास कर रहा, और उसी होटल में तीन अलग अलग टेबल है। एक पे अमृत महल, अमृत महल में बर्ग, बेचारा बर्गर खा रहा पवार, चार टुकड़े हो गए। अमृत महल, अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, अमृत महल होटल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, है ना, बर्गर ही मिलता, रोटी मिलती नहीं है, तो अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, ठीक है। वहीं सामने देखा, सामने वहां देखा तो दूसरे पे जैसे इधर पवार रोटी खा रहा है, बर्गर खा रहा है, और उधर सामने कोई खिलाड़ी है, जैसे ये है ना, ऐसे कंगा लेकर आया है ना, खिलाड़ी कंगा लेकर आया और उससे कनकथा डांस करता होता है ना, कत्थक डांस होता है वो दम दम ऐसे कुछ है ना। तो खिलाड़ी कहाँ का है? खेड़ीगढ़ का। अरे खिलाड़ी कहाँ का है? खेड़ीगढ़ का। क्या लेके आया? कंगा, और उससे कौन सा डांस कर रहा है? कत्थक कनकथा डांस करता है। तो खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का। अरे खिलाड़ी कहाँ है? खेड़ीगढ़ का। खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, कंगे से कनकथा डांस कर देता है, एक कंगा लेके उससे डांस करता है, कंगे से करता है। फिर उसके बाद बोला, हाँ उधर से श्री नागौरी, नागौरी माल खाएंगे भाई साहब, नागौरी। उधर देखा, इधर तो वो पवार खा रहा है बर्गर, उधर देखा नागौरी माल खा रहा दबा दब, और हड़ लेके गंगा किनारे जा रहा है, ठीक है। तो एक सीन क्रिएट करो, एक होटल का सीन है, है ना, उस होटल के सीन में ऐसे बोलेंगे कि सबसे पहले अमृत महल होटल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, अपने पवार देखा। दूसरी तरफ देखा कोई खिलाड़ी है ऐसे कंगे से कनकथा डांस कर रहा है, ठीक है। तीसरी तरफ देखा तो नागौरी बैल था, वो माल खा रहा था और हल लेके गंगा किनारे जा रहा था। छोरा गंगा किनारे वाला। देखो जी में गलतियां हो सकती है, थोड़ी मेहनत कर लो, वीडियो को दो तीन बार अच्छे से सुन लो, मैं कह रहा हूं ना याद हो जाएगा, पढ़ने के हिसाब से ये बनाए हैं टोटली। तो वापस बताओ मुझे क्या है, तीन टुकड़े हैं, कौन कौन से? अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा है पवार, अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा है पवार, मैं पीछे नहीं देख रहा हूं लेकिन सटीक निकल रहा है ना, बिल्कुल ऐसे याद होना चाहिए। अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, वहीं पे खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, कंगे से कनकथा डांस करता है, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी कंगे से कनकथा डांस करता है, नागौरी माल खाता है, नागौरी माल खाता है, हल लेके गंगा तीर जाता है। देखो गंगा तीर जी से गांव भी उसे, इसलिए मैंने गंगा तीर छोरा गंगा किनारे वाला और गंगा किनारे नागौरी खेती करता है, ऐसे जोड़ना पड़ता है।
आप दो तीन बार करेंगे, रियली बताओ ना आपको काफी बेनिफिशियल लगेगा, लाइव से भी जबरदस्त होगा, क्योंकि इसमें कोई डिस्टर्बेंस नहीं, एकदम शालीनता से सहजता से ये टॉपिक बनाया गया है। तो अब मेरे पास बारह ये बारह वो चॉइस, बारह बारह चॉइस और पांच उनतीस नस्लें तैयार हो चुकी है। उनतीस नस्लों को एक साथ यदि बोले है ना तो कैसे होगा, तो उनतीस नहीं, मैं आपको अभी सात विदेशी और करा देता हूं, दो आपको मैं ये करा देता हूं, टोटल अड़तीस नस्लें दे रखी आपकी राजस्थान बोर्ड की तेरह नंबर पार्ट पे। एल पहले ही पेज पर वो पूरा पेज आपको याद होने वाला, आप दिल से दुआ दोगे अरे सर पूरा पेज आपने करा दिया है, लेकिन पहले आप उसका भी पूरा करो, फिर फाइनली इसका अपन क्या बनाएंगे, फ्लो चार्ट बनाएंगे, साथ जोड़ेंगे, ठीक है। हाँ <clears throat> एक बार फटाफट पूरी ट्रिकें बता दो कौन कौन सी है। सरस गाय दूध देने वाली है, साई रथ है सिंधियों का, घिरते जिसमें देव है, साई रथ है सिंधियों का, घिरते जिसमें देव है। ये लो साहब अलग हो गए, कौन से, दुधारू। फिर द्विकाजी में कौन सा है, द्विकाजी में कौन सा है, मेरा मन कहता है, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सारा, मन कहता है दो किशन जी पीवे दूध सेरा, मेवाती नहीं मारेंगे कांग्रेस हरियाणा में थे देवोला, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले पंगे करेंगे डांग लेके सारे, है ना। आओ इधर अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा पवार, अब पी के नागोरी मस्त है जी। ट्रिक क्या है, अब पी के नागोरी मस्त, ट्रिक को साइड में रखो ना, पूरा बोलो ना। अमृत महल में बेचारा बर्गर खा रहा है पवार, वहीं पे खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, कंगे से कनकता डांस करता है और उसी के अंदर नागोरी माल खाएगा और हल लेके गंगा तीर पर जाएगा छोरा गंगा किनारे वाला। अरे याद हुआ क्या भैया? हाँ चलो बारह बारह चौबीस और पांच उनतीस नस्लें याद हो गई, टोटल अड़तीस है। सात है विदेशी, विदेशी नस्लें बॉस टॉरस कहलाती है, तो ये बॉस टॉरस है। अब सुनो, जो इंडिजिनस है, है ना, जो इंडिजिनस है सर, ये इंडिजिनस क्या है, देसी नस्ल है, इंडिजिनस है, ये देसी नस्लें होती है, ठीक है। और इन देसी नस्लों का नाम होता है बॉस इंडिकस। क्या नाम होता है भैया? Bos indicus. अरे क्या होता है? बॉस इंडिकस, ठीक है। और जो एग्जोटिक कहलाती है, एग्जोटिक कौन सी होती है? जो विदेशी नस्ल होती है, कौन सी होती है? विदेशी, ठीक है ना। हाँ, उसका ध्यान रखना, विदेशी क्या है उसे बोलेंगे बॉस टॉरस। क्या बोलेंगे? बॉस टॉरस। ये ध्यान रखना, क्योंकि आपको विदेशी नस्लों में पिछली बार क्वेश्चन पूछा था, हर बार ये क्वेश्चन पूछते हैं विदेशी और देसी का। तो ये बॉस टॉरस हो गया है, तो आपको ध्यान रखना ये वाले बॉस इंडिकस है एंड बॉस टॉरस है। तो बॉस इंडिकस की तो अपने देखी टोटल अपने कितनी रखी थी, उनतीस, और ये ये बॉस टॉरस है, ये वाला है, तो इसको आप ध्यान रखना। हाँ, थोड़ा सा इसको ट्रिक टाइप बना देते हैं ताकि ये, हाँ, बॉस इंडिकस बॉस टॉरस। तो बॉस टॉरस में अपने सात नस्लें हैं, सातों को मैं अभी आपके करा देता हूं, ठीक है।
चले भाई कर दे फटाफट। हाँ आ जाओ सर, कर दो इसको, निपटा दो, निपटाए। हाँ तो आ जाओ बॉस, टॉरस में आपका करता हूँ कौन कौन सी है। टॉरस है विदेशी नस्ल जो है, उसमें सबसे ज्यादा क्वेश्चन आता है एचएफ का। एचएफ का फुल नेम क्या है? एचएफ का है हॉलिस्टीन, हॉलिस्टीन फ्राइजियन। लेकिन बच्चों की थोड़ी रहती है डिमांड के सर हिंदी बताओ ना इसकी। बिल्कुल ये लो बेटा, अभी हिंदी बताते हैं। इसको हिंदी में बोलते हैं हॉलिस्टीन फ्रीजियन। नाम थोड़ा बड़ा है, ठीक है। यही क्वेश्चन आया था पिछली बार, ये कहाँ पाई जाती हैं? क्वेश्चन ये था कि ये कहाँ मिलती है? ये हॉलैंड में मिलती है, ये हॉलैंड की है, है ना। हॉलैंड में भी एक जगह है नीदरलैंड, हॉलैंड भी बहुत बड़ा है, तो हॉलैंड में भी एक बड़ा है नीदरलैंड, वहां की है हॉलैंड नीदरलैंड की, ठीक है। दूसरा जो है, है ना, इंग्लैंड की है दो नस्लें, एक तो है कौन सी, जर्सी, सबको पता है भैया जर्सी, अरे जर्सी जानते हैं ना, हाँ। और एक आपने सुना है कभी तो शॉर्ट हॉर्न आती है, जर्सी है और शॉर्ट हॉर्न है, ठीक है ना, हाँ। जर्सी भी इंग्लैंड की है, शॉर्ट हॉर्न भी इंग्लैंड की है, ठीक है। ये दोनों ही नस्लें इंग्लैंड की हैं। ये दोनों ही नस्लें कहाँ की है? इंग्लैंड की है। दोनों ही नस्लें कहाँ की है? इंग्लैंड की है। तो इंग्लैंड वाले जर्सी शॉर्ट पहनते हैं, इंग्लैंड वाले जर्सी शॉर्ट पहनते हैं। ऐसे करके कुछ याद करने का तरीका बनाओ, ठीक है। हम्म, नंबर चार पे आता है यहाँ पर आयर सायर, सबसे सुंदर नस्ल बताते हैं, सायर बड़ी सुंदर शायरी करता है आयर सायर, ये स्कॉटलैंड की है। सायर स्कॉच पीता है, हाँ शायरी पीते स्कॉच पीने के बाद, स्कॉटलैंड की। नंबर चार पांच पे है एक आती है ब्राउन स्विस। ब्राउन स्विस जो है वो भी बहुत फेमस है, उससे स्विट्जरलैंड की है। तो स्विस से स्वी मिला देना, ये है स्विट्जरलैंड की। किसकी है? स्विट्जरलैंड की। अरे ये किसकी है? स्विट्जरलैंड की, ठीक है। चलो एक आती है गर्नसी द्वीप है अफ्रीका, सॉरी फ्रांस में, सॉरी गर्नसी है, ये एक फ्रांस का गर्नसी द्वीप है, फ्रांस का गर्नसी द्वीप है। जर्सी भी एक द्वीप है, आपको पता है, इंग्लैंड है ना, इंग्लैंड में जर्सी द्वीप है, वहां की भी है ये, ठीक है। और नंबर सेवन पे एक और है कौन सी? Dane, red Dane, red Dane है, रेड डेन है, ये डेनमार्क की है, डेन से डेन मिला लो। ये सात विदेशी नस्लें हैं, ये आपके जो दी है ना मैंने, ये सारी की सारी कौन सी हैं? हम्म, ये विदेशी नस्ल हैं, विदेशी नस्ल हैं। पिछली बार सिंपल क्वेश्चन आ गया था यहाँ से, बेसिक के साहब कौन सी नस्ल कहाँ की है ऐसे, तो इसमें आपको यही पूछते हैं कौन सी नस्ल कहाँ की है। तो इसमें भी तरीके हैं, वैसे तो कुछ कुछ करे तो हो सकता है। सर कैसे थोड़ा कुछ सेट करो ना, करें चलो। तो इसमें एस से एच मिला लो, एस से हॉलैंड मिला लो, लैंड से नीदरलैंड मिला लो, ऐसे एस से एच एफ, एस से हॉलैंड, एस से एच एफ, एस से हॉलैंड, इतना सा बताया था। और 18 सितंबर 2021 को यह सवाल आ गया था। एस से एच एफ है, एस से हॉलैंड है, एस से एच एफ है, एस से हॉलैंड, एस से एच मिला लो, हाँ हॉलैंड, हाँ सही है, ठीक है। फिर ये कैसे याद करेंगे कि साहब इंग्लैंड वाले जर्सी बड़ी शॉर्ट, जैसे इंडिया वाले अपन जर्सी बड़ी पहनते हैं, अपन टी शर्ट बड़ी, इंग्लैंड वाले छोटे छोटे टी शर्ट बड़े शॉर्ट पहनते हैं, शॉर्ट होता ना, तो इंग्लैंड वाले जर्सी बड़ी शॉर्ट पहनते हैं, इंग्लैंड वाले जर्सी बड़ी शॉर्ट पहनते हैं, जर्सी बड़ी शॉर्ट पहनते हैं। फिर इधर आयर शायर सुंदर से है, किसी ने कहा ये आया अब शायरी करेगा, कोई शायर आया शायरी करने, शायर ने बोला पहले स्कॉच पीऊंगा, स्कॉच ड्रिंक होती है, तो आया शायर स्कॉच पीने, आया शायर स्कॉच की दो घुटक ली, फिर उसने भाई साहब शायरियों के पुल बांध दिए, आया शायर स्कॉच करने। ब्राउन स्विस, स्वी से स्वी मिला लो, स्वी से स्वी मिला लो, आप बोलोगे यहां पर तो ये देखो स्वी से स्वी मिला ना, हाँ स्विट्जरलैंड है। फिर गर्नसी फ्रांस का एक द्वीप है, तो गर्नसी फ्रांस को फ्रांसी बोलो, फ्रांस फ्रांसीसी अपन बोलते हैं ना फ्रांसीसी, तो ये ऐसे याद कर लो फ्रांसीसी, फ्रांसीसी, तो ऐसा लगा यहाँ पे गंसी, गरंसी, फ्रांसीसी, गणसीसी, तो फ्रांसीसी गणसी। रेड डैन में डैन से डैन मिला लो, पीछे से पीछे मिला लो, बोलते पीछे देखो ऐसे, तो पांच दुधारू, बारह भारवाहक, बारह द्विकाजी और सात आपके ये है, कितनी होगी पांच बारह, बारह बारह चौबीस पांच सत्ताईस और सात छत्तीस नस्लें जो आपकी किताब के तेरह नंबर पार्ट में पहले पेज पर है, या छाप दी मैंने। दो अभी क्रॉस ब्रीड और है, उसको भी देख लेते हैं, ये लो दो क्रॉस ब्रीड उसको भी छाप देते हैं, इसको देख लो फटाफट, ठीक है। दो आपके पास क्रॉस ब्रीड है, उसको देख लेंगे, फिर इसको पुल छापेंगे। ये बॉस टॉरस है, कौन सी है बॉस टॉरस है, अरे ओके है। तो ये आपके बुक का आ, साथ है। हॉलैंड से एस से हॉलैंड, एस से एच एफ है। इंग्लैंड वाले जर्सी बड़ी शॉर्ट पहनते हैं। आया सायर स्कॉच लेके, आया सायर स्कॉच लेके, कोई शायर है स्कॉच लेके, है ना। स्विस से स्विस मिला लो, डैन से डैन मिला लो, गर्ण सी फ्रांसीसी, गर्ण सी फ्रांसीसी, गर्ण सी फ्रांसीसी, गर्ण सी फ्रांसीसी। मतलब देखो कोई भी टॉपिक कब याद होता है, जब अपन रुक कर एक गर्ज से, एक रिक्वायरमेंट से काम करते हैं और ऐसे करते हैं मुझे तो अच्छा करना है। देखो कोई भी काम की सुपीरियरिटी कब बढ़ती है, कब उसको लोग सहराते हैं, कब उसके काम की पहचान होती है। कोई भी हो, स्टूडेंट हो, टीचर हो, कोई मजदूर हो, कोई कारीगर हो, कोई मूर्तिकार हो, कोई दुकान वाला हो, कोई बिजनेसमैन हो, कोई भी हो, यदि उसका काम अच्छा है, वो काम बढ़िया करता है, उसका मतलब लोग प्रशंसा करते हैं, तो उसके पीछे उसके आंतरिक नीड है। नीड में ये होता है मुझे कुछ खास करना है, कुछ कमाना है, कुछ एम्बिशियस महत्वाकांक्षा होती है। तो आपको भी अपनी महत्वाकांक्षा ये पालने कि मुझे नौकरी लगना है और मुझे इसको याद करना है, मुझे सर्वोत्तम प्रदर्शन करना है। बीच में खूब अवरोध आएंगे, मुझे उन अवरोधों से लड़ना है, मुझे अपने मन के जो भी भाव है उसे मारने हैं। मुझे मेरा मन ले जाता है कि चल घूमने, मुझे नहीं जाना है। मेरा मन कहता है नहीं पढ़ना नहीं है, मुझे पढ़ना है। यदि मन की कोई खराब बात है उसे रोकनी है और मन की अच्छी बातें एक्सेप्ट करनी है और उन अच्छी बातों के सहारे आगे बढ़ना है। ये जीवन का उसूल होता है जो आपको लगभग पता है, लेकिन बीच बीच में थोड़ा मैं भी तड़का लगा देता हूं ताकि क्या है टॉपिक इजी हो जाए, मन करे। नहीं तो क्या होता खाली पढ़ाने से बचा सर यार इतना क्या पढ़ा रहे हो बेटा, पढ़े बिना तो बेड़ा पार होता ही नहीं है, है ना। पढ़े बिना तो आजकल कुछ है ही नहीं। पढ़ो, आगे बढ़ो और है ना ऊंचाइयों पे चढ़ो। क्यों? बिना पढ़े कुछ नहीं बढ़े, ना तो ऊपर चढ़े केवल नीचे गिरे, है ना। इसलिए आगे बढ़े चले। सर एक वो भी बताओ ना, ये करण स्विस करण साई, ये भी बता दो। ये लो, हम्म। दो क्रॉस ब्रीड है बहुत फेमस, एनडीआरआई जानते हो ना, एनडीआरआई, हाँ NDRI national dairy research institute है, ये करनाल में है। कहाँ है? करनाल में है। और करनाल सबको पता है कहाँ है, हरियाणा है। इन्होंने दो नस्लें बनाई है ना, इस कर से नाम से, इस कर के नाम से बनाई है, है ना, एनडीआरआई करनाल हरियाणा में। एक तो बनाई इन्होंने करण स्विस, एक तो बनाई है करण स्विस और एक बनाई है करण फ्राइजेस। करण स्विस और करण फ्राइजेस, ठीक है ना। हाँ ये दो इन्होंने बनाई है, करण स्विस और करण फ्राइजेस, ठीक है। हाँ इसमें कैसे कैसे है, तो करण के साथ ऐसा है, करण जो है, करण है ना, करण यहां करण है वो साहिवाल है, यहां स्विस में साहिवाल है, स स्विस, देखो यहां स है ना तो स में साहिवाल है। यहां पे थोड़ा ध्यान रखना, ये चेंज किया आजकल, इसको थार पारकर बोलते हैं। हाँ थार पारकर नहीं हो तो you can take Sahiwal, but first Thar Parkar जाता है, ठीक है ना। ये फिर इसमें स्विस में स्विस ले लो, स्विस में पीछे ले लो ब्राउन स्विस, पीछे से पीछे मिला बोलते ना, पीछे तो देखो पीछे से स्विस ले लो, और यहां पर आप ले लो फ्राइजेस में क्या, फ्राइजेस एच एफ, या पूरा ले ले क्या हॉलिस्टीन फ्राइजेस, होलिस्टीन फ्राइजेस। तो इसमें आप देखो ये पड़ा फ्राइजेस, ये पड़ा फ्राइजेस, तो आप तो कुछ मत करो, पीछे से पीछे देखो, ये देखो, ये यहां से ये मिला लो, ठीक है ना, इससे ये मिला लो, तो पीछे से पीछे देखो आपको सही मिल जाएगा। आगे वाला ये है करण के साथ साहिवाल आएगा, जब जब करण आएगा तब तब अर्जुन आएगा, है ना। आजकल है करण के साथ साहिवाल आएगा और करण साई आएगा थार गाड़ी लेके। जब जब करण आएगा तब तब साहिवाल आएगा और करण साई गाड़ी लेके आएगा, थार लेके आएगा, थार। करण साई लेके आएगा थार। स में स मिला लो, जहां सी सेवा साहिवाल है, तो ये आपके पांच दुधारू, बारह द्विकाजी, बारह भारवाहक, बारह बारह चौबीस और पांच उनतीस, सात छत्तीस और दो अड़तीस। पेज उठा के देख लेना, तेरह, अ, नंबर पार्ट का पहला पेज फिनिश हो चुका है। लेकिन ये अलग अलग लिखी, एक साथ लिखते हैं ना तो ज्यादा बेटर होती है, ज्यादा मजा आता है। एक साथ यदि पूरी नस्ल हो जाए, सर पूरी तो कैसे होगी, पूरी तो नहीं होगी, लेकिन इसकी रेंज सर ये कितना दूध देती है, अच्छा खासा दूध होता है। होलिस्टीन फ्राइजेस का छह हजार दूध है और जर्सी का बयालीस सौ दूध है। तो ये आपके क्रॉस ब्रीड में मैंने बता दी है आपके यहाँ पर, है ना। हाँ, अब मैं काम करता हूँ, इसका फुल पेज एक वर्णन लिख देता हूँ, ठीक है। कैटल की जो ब्रीड्स है, है ना, कैटल की जो ब्रीड्स है उसको मैं कोशिश करता हूं, देखो कोशिश ही कर जा सकती है, ठीक है ना। हाँ, तो कैटल की जो ब्रीड है उसको मैं काम करता हूं ऐसे एक ही मंच पे लाने का प्रयास करता हूं। बारह बारह चौबीस और पांच उनतीस, एक ही नस्ल एक ही पेज पर जाएगा ना, हाँ ज्यादा बेटर है। ये है किसकी, कैटल ब्रीड। तो कौन कौन सी है भैया? पहली है दुधारू, दुधारू है, हाँ। फिर कौन सी है? द्विकाजी। फिर कौन सी है? भारवाहक। अब आपको साथ साथ पेज कॉपी लेके बैठना, जब वीडियो देखो ना तो यहां रोक देना, पेज कॉपी लेके साथ साथ देखना है, बताना है। दुधारू जो है, है ना, दुधारू जो है वो कौन कौन सी है? दुधारू है सरस गाय दूध देने वाली, तो साहिवाल शाही रथ है सिंधियों का, शाही रथ है सिंधियों का, शाही रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है, गिरते जिसमें देव है, देव नहीं उधर ली है, ठीक है। ट्रिक आपको पता है, ट्रिक अलग से लिख देंगे। इसका द्विकाजी में आ जाओ, द्विकाजी का लिख देते हैं, हाँ इसमें छह छह लिख देते हैं, छह इधर छह उधर, ठीक है, मेवाती नहीं मारेंगे, मेवाती नहीं मारेंगे। कांग्रेस हरियाणा में थे देओला, कांग्रेस हरियाणा में थे देवला। ये देखो एकदम पास पास आ गई ना देवनी, ये देखो देवनी देवली एकदम पास पास आ गई, ठीक है। हाँ, नंबर सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह, ठीक है। लाओ इधर, हरियाणा में थे देवला, ओनली कृष्णा घाटी में, ओनली कृष्णा घाटी। कौन सी घाटी भैया? कृष्णा घाटी में। गांव वाले जाएंगे, गांव वाले जाएंगे और पंगा करेंगे। गांव वाले जाएंगे, क्या करेंगे भैया? पंगा करेंगे। गांव वाले जाएंगे, पंगा करेंगे, डांग लेके सारे, डांग लेके सारे, ठीक है। और ये रेडी, ठीक है। हाँ, ये द्विकाजी है। उसके बाद भारवाग लिख देते हैं, फिर क्या लिख देते हैं? भारवाग, है ना। तो भारवाग में भी वही सेम है, छह इधर। अब बोर्ड पे एक साथ लाना बड़ा टफ है, लेकिन लाएंगे, ला के रहेंगे इसको। भारवाक है, भारवाक कौन कौन सी है भैया? हाँ, भारवाक में है अमृत महल, अमृत महल में बेचारा, इसको वेचर बोलते हैं, बर्गर, बेचारा बर्गर खा रहा है पवार, साथ साथ बोलते रहो, बेचारा बर्गर खा रहा है पवार, वहीं पे है ना। हाँ, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का। अपन वहां ऊपर नीचे लिखा, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का। क्या करता है भैया? कंगे से कनकता डांस करता है। नंबर छह सात आठ नौ दस ग्यारह और बारह एक साथ होने से आपको पता लगेगा, मजा आएगा पढ़ने का, अच्छा लगेगा, है ना। हाँ, नंबर छह देख लेते हैं। छह खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, कंगे से कनकता डांस करता है, तो कांग्याम कनकता कंगे से। फिर नागौरी माल खाएगा, है ना। अब पी के, हाँ तो एक मिनट, वो देखो वापस अपन वही गड़बड़ कर रहे हैं, छह सात वाली, ये अपन ने वहां भी गड़बड़ की थी, है ना। हाँ, अब यहाँ आ जाओ, तो ये सात नंबर है, ये आठ है, ये नौ है, ये दस है, ये ग्यारह है, ये बारह है। तो ग्यारह और बारह।
छह हो गए ना, सात, ये आठ और ये नौ। नागोरी माल खाएगा और गंगा तीर पर हल चलाएगा। मस्त है जी, ऊपर नीचे कर सकते हैं। नागोरी मस्त है जी, हली कर हल लिख गंगा तीर जाएगा, जो भी है ये लो, है ना। तो ये प्रयास तो किया है, अब राइटिंग जमी पता नहीं कैसे होता आप बताओगे, लेकिन ये मैंने कोशिश की है कि आपके पास एक ही प्लेटफॉर्म आ जाए। और ट्रिक के ऊपर लिखे नीचे लिखे बताओ, नीचे लिख देते हैं ना, हाँ ये लो, ये लो, इसकी ट्रिकें भी छापते हैं साथ साथ, मजा आएगा। तो इसकी ट्रिक तो देखो ऊपर लिख देते हैं यहाँ पे, इसकी ट्रिक तो है ना यहाँ शो कर देते हैं आपके ब्लू पेन से। तो इसकी ट्रिक तो मैं यहाँ दूधारू है ना, हाँ इसकी ट्रिक तो यहाँ लिख देते हैं S R S G D, सरस गाय दूध देने वाले, सरस गाय दूध देवने, सरस गाय दूध देवने, ठीक है, हाँ ठीक है साहब, ठीक है। इसकी इसकी अभी ट्रिक यहाँ लेते हैं, यहाँ पे ये पूरे बारह है ना, इसकी ट्रिक, इसकी ट्रिक हो जाएगी मन कहता दो किशन जी पीवे दूध सारा, इसकी ट्रिक हो जाएगी मन कहता, मन कहता दो किशन जी पीवे दूध सारा, पीवे दूध सारा, ठीक है, हाँ इसकी ट्रिक कर देते हैं रेड पेन से ना, इसकी ट्रिक हो जाएगी अब पी के नागोरी मस्त है जी, मस्त है। चलो अब क्या बनेगी, अब पी के नागोरी मस्त है जी, ठीक है, हाँ इसको आप ऊपर नीचे कर लेना थोड़ा, हालांकि सेम ही कोई दिक्कत नहीं, लेकिन फिर भी ट्रिक में ऊपर नीचे आ रहा है ना, तो कल को आप ढूंढो ट्रिक मैच नहीं खाई, तो ऐसा क्यों करें। हाँ हली कर ऊपर कर देना, मस्त है जी, और कहाँ पे है जी, गंगा तीर पे है जी, ठीक है, हाँ तो ये आपके क्या ट्रिक है, मैंने नीचे कर दी एक साथ, ट्रिक है क्या कर दी है, नीचे कर दी है, तो आपको पढ़ने मजा आएगा। ये लो अब ओके है, हम्म, हम्म, ये लो, तो ये रही इसकी ट्रिक, वो रही इसकी ट्रिक, और ये रही इसकी ट्रिक। तो ये यहाँ पर ट्रिक्स का भंडारा लगा दिया मैंने, नहीं क्या, हम्म पीवे दूध सारा, इसको ऐसे इधर कर लेते हैं, मिक्स हो रही है।
हम्म दो किशन जी पीवे दूध, दो किशन जी इसका हो जाएगा पीवे दूध सारा। ठीक है, ये टुकड़े ऐसे, मन कहता दो किशन जी पीवे दूध सारा। ठीक है, ये इसकी अलग अलग रख सकते हैं ऐसे ट्रिक्स को कि ये यहाँ से इसकी ट्रिक्स चालू है, यहाँ से इसकी ट्रिक्स चालू है, ये देविका जी की। अब ठीक है नहीं, हाँ तो ये कैटल ब्रीड पूरा का पूरा आपके सामने है। कैटल ब्रीड इससे बढ़िया प्रेजेंटेशन कहाँ होगा भैया। तो ये है गोवंश की नस्लों की ट्रिक्स। ठीक है, पूरी की पूरी पाँच दुधारू है, बारह है, बारह है, टोटल उनतीस नस्लें हैं, है ना। किसमें है? एजी बुक के अनुसार, एजी बुक। अच्छे से देखो बोर्ड क्या शानदार भरा हुआ है, एकदम बढ़िया तरीके से आपको पूरा का पूरा आ जाएगा। दुधारू है। अब इसको दो तीन बार बोलना है, हर ट्रिक ही लिखी हुई है। पहली ट्रिक ये रही, ये यहाँ रही, ये रही इसकी ट्रिक, मतलब पूरी की पूरी ट्रिकों का भंडारा दे दिया मैंने आपको। नौ पेज में सारा का सारा मामला दिया है अच्छे से। ठीक है, तो बढ़िया ढंग से इसको देखो पूरा का पूरा। कैटल ब्रीड है, गोवंश की नस्लों की ट्रिक इस एक पेज पे सर आ जाएगा। तो दो बार पूरे जोश में जुनून बोलना, फिर आपको लिखना अभी कभी करें। उधर दूधारू जो है, दूधारू जो है मिल्च ब्रीड है, दूधारू मिल्च ब्रीड है, इसको इंग्लिश में चाहो तो ऐसे लिख दो, दूधारू जो है ना, हाँ तो ये मिल्च है और अच्छा लगेगा। ये कौन सा है? ड्यूल पर्पज है, ड्यूल है। और ये कैसा है? ड्राफ्ट है, ठीक है ना। हाँ तो ये मिल्च पर्पज आ जाएगा, ये ड्यूल आ जाएगा, ये ड्राफ्ट आ जाएगा, ठीक है ना। तो इंग्लिश में भी कोई पढ़े ना उसको दिक्कत नहीं आए, हालाँकि मैंने हिंदी ज़्यादा यूज़ की है, इंग्लिश नहीं यूज़ की है, ठीक है। चलो अब मैं इसको पूरा तभी से बताता हूँ। अगले पाँच मिनट तक आप मेरा सर्वोत्तम प्रदर्शन देखेंगे, ऑफलाइन क्लासेस का कैसे पढ़ा था वो देखेंगे और लाइव में कैसे पढ़ा था वो देखेंगे। सुने, कैटल की ब्रीड है, कैटल की ब्रीड है, उसको बांटा गया है दूध के आधार पर तीन भागों में। दुधारू है 1500 से ढाई हजार की रेंज होती है, द्विकाजी है 1500 से हजार से 1500 होती है, और जो ये है 500 से हजार। इसको ऐसे याद करो, 500 से हजार भारवाक है, हजार पंद्रह सौ द्विकाजी है, पंद्रह सौ ढाई हजार दुधारू है। 500 से हजार भारवाक है, पाँच सौ हजार भारवाक है, हजार से पंद्रह सौ द्विकाजी है, और 1500 से ढाई हजार जो है आपका दुधारू है। दुधारू में पांच नस्ल आपके राजस्थान बोर्ड की किताब ने बताया, बारहवीं का तेरह नंबर पार्ट उसके अंदर देवी है। पांच में अपना ट्रिक बनी है, सरस गाय दूध देवनी, सरस गाय दूध देवनी, स्टोरी ये बनी है। साई रथ है सिंधियों का, साई रथ है सिंधियों का, साई रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है झांकियों में, साई रथ है सिंधियों का, गिरते जिसमें देव है। कोई दिक्कत याद रहेगा, मुझे पोस्ट वीडियो कमेंट डालना है, वीडियो पूरा होने के बाद कैसा लगा वीडियो आपके मैं कमेंट का इंतजार करूंगा, आपके उसको एनालिसिस करूंगा, कोई डाउट भी है तो क्लियर करूंगा, कोई भी डाउट आप मुझे उसमें लिखेंगे तो उसका कोशिश करेंगे जवाब देने का। फिर इसका है द्विकाजी का, तो इसकी ट्रिक ये रही, मन कहता है दो किशन जी पीवे दो सार, साफ लिखा देखो, मन कहता दो किशन जी पीवे दूध सारा। तो परफेक्ट अपन ने कोशिश की है एकदम सो लिखने की। फिर इसकी स्टोरी है कि मेवाती नहीं मारेंगे, मेवाती आपको नहीं मारेंगे, मेवाती नहीं मारेंगे, कांग्रेस हरियाणा में थे देवोला, यदि कांग्रेस ने वोट देवोला हरियाणा में, मेवाती नहीं मारेंगे, कांग्रेस हरियाणा में थे देवोला, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे, वहां वोट नहीं देते लोग बाग, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे और वहां पंगा करेंगे डांग लेके सारे, वहां पंगा करेंगे डांग लेके सारे। इसकी ट्रिक है, अब पीके नागौरी मस्त है जी, अब पीके नागौरी मस्त है जी, अमृत महल में बेचारा, अमृत महल में बेचारा, हाँ अमृत महल में। तो इसका ट्रिक बनेगी, अब पीके नागौरी मस्त है जी, तीन टुकड़े बना दो। अमृत महल में बेचारा बर्गर खारा पवार, वहां रोटी नहीं है, उसी के सामने खेड़ीगढ़ का खिलाड़ी है, कंगे से कनकता डांस करता है, नागौरी माल खाएगा और गंगा तीर पे जाएगा हड़ लेके। तो ये आपके पूरी उनतीस नस्ल है, एकदम सटीक ट्रिक है। सुनो फटाफट, कैटल ब्रीड की उनतीस नस्लों में दुधारू है सरस गाय दूध देने वाली, साईरत है सिंधियों का गिरते जिसमें देव है। दूसरा है द्विकाची है, मन कहता है दो किशन जी पीवे दो सारा, बोलो फटाफट, मन कहता है दो किशन जी पीवे दो सारा, मेवाती नहीं मारेंगे, कांग्रेस हरियाणा में थे देवोला, ओनली कृष्णा घाटी में गांव वाले जाएंगे, पंगा करेंगे डांग लेके सारे। और इधर आ जाएगा कौन सा, अब पीके नागौरी मस्त है जी, अब पीके नागौरी मस्त है जी, अरे वीडियो मस्त है जी, यदि मस्त है, जोरदार हुआ है, सारा याद हुआ, कॉन्फिडेंस है, तो मुझे कमेंट लिखना है। इसमें बनेगा अमृत महल में बेचारा बर्गर खारा पवार, और वहीं पे सामने कंगा लेकर आए खिलाड़ी, खिलाड़ी क्या करे, कनकता डांस है कंगे से, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, खिलाड़ी है खेड़ीगढ़ का, कंगे से कनकता डांस करता है और वहां पर है ना नागौरी माल खाता है और गंगा तीर पे हल चलाता है छोरा गंगा किनारे वाला। तो कैसी लगी आपको ट्रिक है, क्या आपकी बुक के अकॉर्डिंग चला है, क्या आपको पांच दुधारू बारह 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 जो है द्विकाजी और सात आपको कौन सी विदेशी नस्लें और दो क्रॉस ब्रीड, यानी कि बारह बारह चौबीस और पांच सत्ताईस और छह सात छत्तीस और दो अड़तीस नस्लें जो आपको दी हुई है। एनबीएजीआर ने टोटल पचास नस्लों के नाम दिए हैं, उसमें से अड़तीस आपकी बुक में है। जो आपकी बुक में agriculture supervisor JET एओ तक आने वाली वो सारी इस वीडियो में है। इस वीडियो को दो तीन बार देखना है और मुझे वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट करके बताना है क्या आपको अच्छे से ट्रिक्स समझाई गई, याद हुआ और मजा आया, कैसे आपको लगा वीडियो बताना मुझे। मिलते हैं अगले वीडियो में, जब तक बने रहे मेरे साथ। ओके, thank you, bye, सब खैर।